Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो आज की इस वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी गोवर्धन महाराज की पूजा विधि। गोवर्धन महाराज की पूजा कैसे की जाती है और गोवर्धन महाराज की पूजा सामग्री क्या है। फ्रेंड्स, मैं पहले ही अपने चैनल पर गोवर्धन महाराज कैसे बनाए जाते हैं, गोवर्धन महाराज बनाने का वीडियो मैं पहले ही अपने चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ। उसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं। दिवाली के अगले दिन भगवान गोवर्धन की पूजा होती है। मान्यता है कि गोवर्धन या अन्नकूट पर्वत की पूजा करने वाले पर श्री कृष्ण जी की कृपा बरसती है। तो आइए जान लेते हैं गोवर्धन महाराज की पूजा कैसे की जाती है और गोवर्धन महाराज की पूजा सामग्री क्या है। हमने यहाँ पर गोवर्धन महाराज की पूजा करने के लिए, तिलक करने के लिए लिया है पीला चंदन, रोली, अक्षत, वस्त्र रूपी कलावा, एक सरसों के तेल का दीपक और एक शुद्ध देसी घी का दीपक। इसमें दो दीपक जलाए जाते हैं और माचिस ली है, धूपबत्ती ली है, दक्षिणा ली है और रजाई उड़ाने के लिए रुई और भोग लगाने के लिए फल लिए हैं। फल में हमने केला लिया है, सेब लिए हैं, खील खिलौना लिया है और मिठाई में हमने रस माधुरी ली है और बूंदी के लड्डू लिए हैं। और भगवान को अर्पित करने के लिए जल लिया है और पीली सीखें छप्पर बनाने के लिए ली हैं और हमने भगवान को अर्पित करने के लिए कुछ फूल भी लिए हैं। फ्रेंड्स, आप गोवर्धन महाराज को भोग लगाने के लिए, उन्हें अर्पित करने के लिए कोई भी किसी भी प्रकार की मिठाई ले सकते हैं, कोई भी फल ले सकते हैं और कोई भी फूल भी ले सकते हैं। और आपकी रसोई में जो भी भोजन बना है उससे भी आप गोवर्धन महाराज का भोग लगा सकते हैं। फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर दो दीपक इसलिए लिए हैं, घी का दीपक हमने भगवान की आरती करने के लिए लिया है और सरसों के तेल का दीपक हमने रोशनी करने के लिए लिया है। पहले के ज़माने में लाइटें वगैरह नहीं होती थी और जिस समय भगवान श्री कृष्ण ने अपनी उंगली पर गोवर्धन पर्वत उठाया था उस समय मूसलाधार बारिश हो रही थी, चारों तरफ अंधेरा ही अंधेरा था, तो उस समय दीप जलाकर ही रोशनी की जाती थी। यहाँ पर हमने भगवान को चंदन और रोली से तिलक कर दिया है। अब हम गौ माता को भी रोली से तिलक कर देंगे। और जो हमारे गोवर्धन महाराज के बाहर गांव के मुखिया बैठे हैं, चौधरी बैठे हैं, उनका भी हम पूजन कर लेंगे। खील खिलौना लगा देंगे। अब हम वस्त्र रूपी कलावा भगवान को अर्पित कर देंगे।
अब हम भोग लगाएंगे। जो हमने मिठाई ली है उसका हम भोग लगा देंगे। पहले हम भगवान को भोग लगाएंगे, फिर गौ माता को भोग लगाएंगे और जो गोवर्धन महाराज के बाहर मुखिया बैठे हैं उनका भी हम भोग लगा देंगे। एक एक करके हम सबको भोग अर्पित करेंगे। यहाँ पर हमने रसमाधुरी ली है, उसका भी हम भोग लगाएंगे। फ्रेंड्स, गोवर्धन महाराज की आरती का वीडियो और कथा का वीडियो मैं पहले ही अपने चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ। उसका लिंक भी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ जाकर आप देख सकते हैं। यहाँ पर हमने भोग भी लगा दिया है और जो हमने फल लिए थे सेब और केले का, उसका भी हम भगवान को भोग अर्पित कर देंगे। गौ माता को भोग अर्पित करेंगे। जो हमारे घर के गोवर्धन महाराज के बाहर बैठे हैं उनका, उनको भी हम फल का भोग अर्पित करेंगे। और ये सारा भोग हम यहीं पर भगवान के समक्ष रख देंगे। और जो खील खिलौना लिए हैं उनका भी हम भोग भगवान को अर्पित करेंगे, गौ माता को भोग अर्पित करेंगे और यहीं पर हम सारा भोग भगवान के समक्ष रख देंगे। अब हम भगवान को कुछ दक्षिणा अर्पित करेंगे। दक्षिणा आप अपनी श्रद्धा अनुसार भगवान को अर्पित कीजिए। और जो हमने फूल लिए हैं भगवान को अर्पित करेंगे। यदि आपके पास फूल माला है तो आप फूल माला भी अर्पित कर सकती हैं। मैं इन्हीं फूलों को भगवान को माला के रूप में अर्पित कर दूंगी। मैं सारे फूल एक एक कर कर माला की आकृति में लगा दूंगी। श्री कृष्ण गोविंद हरे मुरारी, हे नाथ नारायण वासुदेवा। अब यहाँ पर हमने गाय माता को भी फूल अर्पित कर दिए हैं। कुछ फूल हम गोवर्धन महाराज को भी अर्पित करेंगे। गोवर्धन महाराज हमारे पूजनीय हैं, उनकी भी हम पूजा करेंगे। और हम अब भगवान के चरणों में भी कुछ फूल अर्पित कर देंगे। और जो हमने घर के बाहर मुखिया बैठा के रखे हैं उन पर भी हम फूल अर्पित करेंगे। भगवान को हम जल अर्पित करेंगे। अब हम गौ माता को रुई से रजाई उड़ाएंगे, क्योंकि इस ठंडी का मौसम चल रहा है तो हम गौ माता को रजाई भी उड़ाएंगे। और जो गोवर्धन महाराज के बाहर हमने मुखिया बनाई है उनको भी रजाई उड़ाएंगे और डॉगी बनाया हुआ है उसको भी रजाई उड़ाएंगे। और जो हमने छप्पर बनाने के लिए पीली सींकें ली हैं उनमें रुई लगाकर जो गोवर्धन महाराज के चारों तरफ बाउंड्री बनी है उस पर लगा देंगे, छप्पर बना देंगे। अब हम यहाँ पर गोवर्धन महाराज के पैर छू लेंगे और क्षमा प्रार्थना कर लेंगे, उनका आशीर्वाद प्राप्त कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी छोटी सी पूजा गोवर्धन महाराज की। फ्रेंड्स, इस दिन अन्नकूट भी बनाया जाता है और भगवान को अन्नकूट का भी भोग लगाया जाता है। और गोवर्धन पूजा को अन्नकूट पूजा भी कहा जाता है।
फ्रेंड्स, इसी विधि से गोवर्धन महाराज की सुबह भी पूजा की जाएगी और इसी विधि से शाम को भी गोवर्धन महाराज की पूजा की जाएगी। फ्रेंड्स, आपको हमारा गोवर्धन पूजा विधि का वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और गोवर्धन पूजा के दूसरे दिन गोवर्धन महाराज कैसे उठाए जाते हैं इसका वीडियो भी आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। I hope आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो ज़रा सा भी पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। यदि आप हमारे चैनल Right choice Neeraj पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे हमारे आने वाली लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय से मिल सके। तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में। जय गोवर्धन महाराज की। ओम नमो भगवते वासुदेवाय।